आएगी ये रात कहाँ कभी था यकीन के आएगी। लुटाने के लिए आए हैं। लकड़े नैना बरसे दुखी मन तुझको पुकार भी नहीं सकते इजहार भी मुश्किल है।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अदाकारा rani कौन थी, rani का असल नाम क्या था, उनको किसने पाला और कौन film industry की तरफ लेकर आया, इब्तिदा में बार बार नाकामियों का सामना क्यों करना पड़ा, कामयाब कैसे हुई, rani की कामयाब फिल्में कौन कौन सी थीं, पहली और दूसरी शादियां किन किन से हुईं, क्रिकेटर sarfraz nawaz और film star rani की मुलाकात कब और कहाँ हुई, क्या क्या बातें हुईं, ज़िंदगी की वाहिद आखिरी ख्वाहिश कौन सी थी जो पूरी हुई। इसके अलावा film star rani के बारे में मज़ीद बहुत कुछ बताएंगे। इससे पहले कि हम वीडियो स्टार्ट करें, हमारे चैनल Amazing Story Pedia को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी ज़रूर करें ताकि आपको हर अच्छी वीडियो मिलती रहे। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। pakistan film industry में अपनी शक्ल सूरत और हुस्न जमाल की वजह से मशहूर और कामयाब होने वाली हीरोइंस में सबसे बड़ा नाम मलका हुस्न परी चेहरा अदाकारा rani का है, जिन्होंने अपने हुस्न जमाल और खुदादाद फ़नी सलाहियतों की वजह से बहुत कम वक्त में बड़ा नाम और मुकाम पैदा किया। आगा हशर काश्मीरी की बेगम और बरसगीर की मुमताज़ अदाकारा mukhtar begum के ड्राइवर रहमत के लाहौर में वाक़ घर में 8 दिसंबर 1946 को एक खूबसूरत लड़की ने जन्म लिया, जिसका नाम इसके बाप ने नासरा रखा। नौ मौलूद बच्ची चूँकि बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी, लिहाजा mukhtar begum ने अपने ड्राइवर से नासरा को गोद में ले लिया और फिर इस बच्ची के तालीम व तरबियत और परवरिश की ज़िम्मेदारी mukhtar begum ने खुद संभाली और दुनियावी उलूम के साथ साथ नासरा को रक्स की भी बाकायदा तरबियत दी जाने लगी। और जब नासरा ने जवानी के हदूद में कदम रखा तो mukhtar begum ने उसका नाम बदलकर rani रख दिया और रक्स के साथ rani को अदाकारी के असरार रमूज़ भी सिखाए जाने लगे। और जब mukhtar begum ने देखा कि rani अब फ़न फ़न अदाकारी के तमाम हथियारों से लैस हो गई है, तो उन्होंने rani को कामयाब फिल्म मेकर anwar kamal pasha से मिलवाया, जिन्होंने rani के हुस्न जमाल और फ़न अदाकारी में दिलचस्पी और महारत को देखते हुए इन्हें अपनी फ़िल्म महबूब में कास्ट कर लिया। ये फ़िल्म उन्नीस सौ बासठ में रिलीज़ हुई। कहते हैं नाकामी कामयाबी की तरफ पहली सीढ़ी होती है और ये कहावत अदाकारा rani पर सादिक आती है। पाकिस्तान की दिलकश अदाकारा rani को भी पहले पहल नाकामी का मुंह कई बार देखना पड़ा। यके बाद दीगरे उनकी दस फिल्में बुरी तरह नाकाम हुईं, जिसकी वजह से rani पर बदकिस्मत अदाकारा का ठप्पा लग लग गया। मगर waheed murad उनके लिए खुशकिस्मत साबित हुए और उन्नीस सौ सतासठ में हदायतकार hassan tariq की फ़िल्म devar bhabhi की कामयाबी के बाद rani की किस्मत का सितारा चमक उठा। इस फिल्म का गीत ए रात बता क्या उनसे कहे बहुत मकबूल हुआ। इससे अगले साल ही उनकी एक और सुपरहिट film behan bahi रिलीज़ हुई, जो सुपरहिट साबित हुई। इसके गीत जैसे हेलो हेलो मिस्टर अब्दुल गनी ने तो मकबूलियत की तमाम हदूद को अबूर कर लिया। ताहम रान, rani को बाम अरूज पर पहुंचाने वाली फ़िल्म 1970 में रिलीज़ होने वाली अंजुमन थी, जिसके बाद उन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। इस फिल्म के तमाम गीत इंतहाई मारूफ हुए। अदाकारा rani ने तीन शादियां की, लेकिन बदकिस्मती से तीनों शादियां नाकाम हुईं। फिल्म अंजुमन में rani की ऐसी अदाकारी थी कि डायरेक्टर hassan tariq उन पर फ़िदा हो गए। hassan tariq शादीशुदा थे। उन्होंने तीसरी मर्तबा rani begum से शादी की और इन दोनों की एक बेटी rabia हैं। वो फिल्मों में काम करती रहीं। इसके बाद फिल्म प्रोड्यूसर मियाँ जावेद ने इनसे शादी की, लेकिन जब rani को कैंसर हुआ तो शोहर ने छोड़ दिया। दूसरे शोहर से तलाक के बाद rani begum लंदन अपने इलाज के लिए चली गईं। इलाज के दौरान क्रिकेटर sarfraz nawaz से मिली, जो उनके बहुत बड़े मद्दाह थे। आखिरकार अदाकारा ने तीसरी मर्तबा sarfraz nawaz से शादी की। क्रिकेटर जब इलेक्शन में खड़े हुए तो अदाकारा ने इनके लिए मुहिम चलाई और इन्हें जीत दिलाने में अहम किरदार अदा किया, लेकिन क्रिकेटर ने भी उनको धोखा दे दिया और तलाक हो गई। rani की ख्वाहिश थी कि उनकी ज़िंदगी में बेटी की शादी हो जाए, उसका घर बस जाए। उनकी ये ख्वाहिश पूरी हुई और उसके बाद सत्ताईस मई उन्नीस सौ तिरानवे को ये मशहूर अदाकारा दुनिया से रुखसत हो गईं।
आएगी ये रात कहाँ कभी था यकीन के आएगी। लुटाने के लिए आए हैं। लकड़े थे नैना बरसे दुखी मन तुझको भी नहीं सकते, इजहार भी मुश्किल है।
मैं कौन थी? मैं कौन हूँ?